जए हैं दोस्तों क्या हाल चाल उमीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे चलिए आज के दिन इस वीडियो में एक बाइफिर समय लोग इलेश्टाउन टेक्टार्स इंडियल इमिटेड को डिसकस करते हैं एक ऐसी कंपनी है जिसके बाइर में समय समय पर मेरे वीड चीज़े ही पताऊंगा ताकि आपका मनोबल बढ़े और क्योंकि यह एक ऐसी कंपनी जो अभी नहीं चलेगी तो लंबा चलेगा तो एक दिन में यहाँ पर देखें कि असपास तेजी देखने को मिली है हाला कि हम सब जानते हैं एक तिन के तेजी से कुछ नहीं होता लेकि हमें बंगला देश से भी सबसे उपर जाना है पूरे दुनिया हम सबसे उपर जाना है textile industry मामिले में अभी बंगलादेश सों से उपर चल रहा है तो textile industry में सबसे आगे जाने के लिए शरकार इस में क्या करती है कि investment ही सरकार के त Bagh BURht में सरकार के अलावा जो आवादाने क्लि के लिहास से काम आप समझ गए यह लिए fundamental पूर थोड़ा सा डिसकस करें यहां 77 कंपनी का मार्केट करें यानि कि छोटी कमनी जो सब कम हो उतना अच्छा माना जाता है PE ratio का मतलब होता है कि एक रुपय कमाने के लिए आप कितना रुपय दे रहे हैं तो यहाँ पर इस कंपनी में एक रुपय कमाने के लिए आप तके बुन पांच रुपय ज़्यादा दे रहे हैं यही यदि PE ratio 30, 35 से 50 होता तो उसका मतलब होता है कि आप एक रुपय कमाने के लिए इस कंपनी को 30, 35, 50 रुपय दे रहे हैं उस लिहाँ से समझें तो कंपनी का PE काफी संदार है यानि कि अभी सही जगा पर इस कंपनी का PE है और PE के हिसाब से देखें तो जो कंपनी का current share price है वह अभी value काफी सस्ता है यानि कि 100 पैसा है आसपस कमनी का सही प्राइस है जो एकदम ठीक है अभी के लिहास से है और देखें book value से कमनी का share price कम है यह थोड़ी सी चिंदा की बात है लेकिन कोई बात नहीं book value वी book value कम हो जागा जब share price बढ़ेगा और share price का बढ़ेगा वह भी आगे हमनों discuss करेंगे अब हम चलते हैं कमनी के चांट पर चांट पर समझते हैं कि इसमें क्या चल रहा है तो और इस तीन साल के चांट पर एक चीज़ा है तो समाने तरह breakout होता है नहीं कि breakdown होता है बैक्डावन तो बहुत कम होता है ज्यादातर ब्रेक आउट ही होता है तो इस लिए जितना लंबा प्रेक आउट होता है तो इस जब भी रिंच से यह कम से कम तीन रौपे कर लेवल जो कि इसके लिए यह लेवल है तीन डूप एगा क्योंकि यहां पर इसने देखेंगे तो डवल टॉप इसे श्टोक ने अब बनाया था डवल टॉप इसमें बना था और जब डवल टॉप बनता है तो उसके बाद प्राइस नीचे आता है और इम पैटर्न में यहां वाण ब्राइस नीचे आते है इसलिए कमेनी के पीछ है और भी वज़ोती उसको डिसक्वस करते हैं कि पृस उपर जाने के पीछे क्या क्यास हो सकती है तो वह नहीं यह बता दिया अलिए programa से बाहर निकलेगा इसका प्रैस यहां पर यहां पिजाएगा 560 के लिए जाएग प्राइस एक रुपए के ऊपर आए गए यानि कि आप यहां पे जब इस लेवल के आसपास एक रुपए के लेवल के आसपास थोड़ा बहुत कर सकते हैं आपको मैं कुछ कमाल की चीज़ देखाता हूं बैलेंस सीट में देखेंगे आप तो जो कंपनी के इकविटी केपटल होता है देखिए पिछले कुछ दिनों में बढ़ा है और स्चबरदस तरीके से बढ़ा इकविटी केपटल बढ़ना चाहिए साथ ही कंपनी का जो रिजर्ब पैसा होता है रिजर्ब पैसा तो पिछले कुछ दिनों में देखेंगे तो कम हुआ है लेकिन यानि कि यारम नहीं किष़्गेगी कार्जा पहले पिछले कौर्ज में बढ़ा था, लेकिन इस क्वार्टर में नहीं बढ़ा है, सेमे रह गए, यानि कि ये भी बहुत बढ़ियां संदार बात है यह कि कमपनी के करजा नहीं बढ़ना सबसी कमाल की बात होती है क्याँगी इसके लूब एक चीछ और देखे लिए यहाँ पर देखेंगे तो अपको पिछले कुछ दिनों में बढ़ती बना ज़र आएंगे देखेंगे देखेंगे पहले सिर्फ दस परसेंट की आसपास थे पहले थोड़े कम हो गयते लेकिन वह बढ़ते हैं और यह दिरे दिरे बढ़ते ही जाए तो देखेंगे एक बात त्वस्पष्ट है कि मैंने जो भी जनकारी थी जो भी पुजटी बाते थी एलेस्टाउन टेक्स्टाइस के बारे में इस वीडियो में डिस्क्रसिंग करने की कोशिस की एक कुछ चुछ चूट गई हैंगे तो आप मुझे कमने में बता सकते हैं अगले धन्यवाद शुक्रिया आपका दिन सुभू